हेलो फ्रेंज आज मैं आपके लिए सूखकी आलू की सब्जी की रेष्पी लिए कि अज़ बनने में बहुते आसान होती है तो यह सब्जी खाने में भी तेस्टी होती है तो एक बार यह रेष्पी आप घर पे ज़रू ट्राइए करना चैनल पर नई होता है लाई को सब्सक् रखेंगे मेडियम साइज ना तो अलुक मैं जिस तरीके में कट कर रहे हूं ऊसी तरीके से आप भी कट कर लेना को तुमेंने सब्छी अलू को कट लिया है तो कट करने के बाद एक पान के और धो लिया अलू अब मोम निखाल लें अचिक कड़ाई गरम के लिए निए चानके लिए तो वने अचिक के अंदर तेल डालें तो एक अपप जितना पोटा ड़ाल रहे हैंग एक टीस्पून जीरा डाल रहे हैं तो जीरे को अच्छे से चटक देना है तो जीरा अच्छे से चटक चुका है अब हम एक चुटी चमछ लाल मिरच है और पास से चैले सुनगी कलिए इनको बर चोप कर लिए तो इनको 2 मिनिट तेल में फ्राई होने देते हैं तो कस्मीरी लाल मीर चोर लेसुन अच्छे से फ्राई हो गया है तो अब हम कटके हुए आलू डालेंगे तो आलू गम 5-7 मिनिट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे तो देखिए फ्रेंश अलू अलके गोल्डन ब्राउन हो गया है तो दो यह अमरे पास हर मिर्च है तो इनको हम लंबी-लम भी काट लिए और अमरे पास यह लाले मिर्च है तो इसको बारिक-बारिक चोप कर लिए तो इन सभी को में अच्छे से मिला लेते हैं तो इसमें एक चुटी चमच हल्दी डालेंगे और आधी चुटी चमच घर मसाला डालेंगे तो मैं एक चुटी चमच नमक डाल रही हूँ आप अपने स्वाद अनिसार नमक डाल सकते हो तो सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो हमने सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब हम आदा कप से थोड़ा सा कम पान डाल रहे हैं तो पाने से क्या होता है कि सभी मसाले अलू के साथ सेट हो जाएंगे तो अब हम फुल प्लेंप पे एक मिनिट और पकाएंगे तो फ्रेंस टेस्ट या अलू की सब्जी बनके रेडी हो गया तो आप रोट्टी पूडी पराठे किसी के भी साथ खा सकते हो अगर आपको यह रेश्पी अच्छी लगी हो तो एक बार अलू सब्जी आप घर पे जुरूर बना के ट्राइ करना और चैनल पर नहीं होता ला अलू होता है